हेलो फ्रेंट्स वी अर्वेरी वेलकम इन माई चेनल किरन स्टेडी पॉइंट आज इस वीडियो की माध्यम से हम जानेंगे कि रवी और करीब की फसले क्या होती है और इसके उधारन क्या है और ये किस समय बोई और काटी जाती है चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो रवी की फसल के बारे में पहले बात करेंगे रवी की फसल समान्यता अक्टूबर नॉंबर के महिने में बोई जाती है इन फसलों की बुआई के समय कम तापमान तथा पकते समय खुशक और गर्म वतावरन की आउशकता होती है रवी की फसल वसंत रिदू में काटी जाती है जबकि शीर रिदू में बोई जाती है रवी की फसले नॉंबर के मदे में बोई जाती है खास कर मानसून की बारिश खत्म होने के बाद और कटाई अप्रेल मैं में इसके सुरू हो जाती है चलिए देखते हैं रवी की फसल कौन-कौन सी होती है यानि के इसके उधारन कौन-कौन से हैं रवी की फसल में कौन-कौन सी फसले हैं जो इस मुसम में हो गाई जाती है गेहु, जो, आलू, चना, मसूर, अलसी, मटर, वे, सरसो रवी की परमुक फसले मानी जाती है डियर फ्रेंड्स यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आपको असानी से मिल सके और आपको इस चैनल पर आटन क्राफ्ट, एजुकेशन रिलेक्टिड काफी सारी वीडियो प्राप हो जाएगी और चलिए वीडियो को अन्तक देखिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा अब हम जानेंगे करीब की फसले किसे केते हैं और इसके एक्जामपल्स क्या है करीब की फसल इन फसलों को वोते सबे अधिक तापमान एवं अधर्ता तथा पक्ते समें सुस्क वातवरन की आसकता होती है जिससा कि मैंने आपको पहले पताया कि रविकी जो फसले वो अक्टूबर से नॉंबर के महीने में बोई जाती है यानि के शीत रिदु में बोई जाती है और बुआई में कम तापमान और पक्ते समें गरम वातवरन की आशकता होती है उत्तर भारत में इनको जुन जुलाई में बोते हैं और इन्हें अक्टूबर के आसपास काटा जाता है अर्बी वाशा में खरीव सब्द का मतलब पतजड है खरीव की फसल अक्टूबर में पतजड के मोसम में त्यार होती है इसलिए इसे इस नाम से बुलाया जाता है खरीव की फसल को मान सुने फसल भी कहते है खरीव की फसल कौन कौन सी है इसके एक्जामपल क्या है ये देखेंगे धान, मक्का, बाजरा, जवार, मुमफली, सोयबीन, तील, अरंड, अरहर, मौंग, उरद खरीव की फसल के उधारन है तो हमने ये जाना खरीव और रवी की फसल ये कौन कौन सी है और इसे किस मोसम में बोया और काटा जाता है अब हम मिलेंगे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और प्लेज सब्सक्राइब आज़ाएगे